नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। और कैसे हैं आप सब? तो अभी हो गए हैं ग्यारह बज रहे हैं अभी। और जैसे मेरे घर में सुबह तो मैं पोछा नहीं लगाई थी, घर पर ऐसे झाड़ू लगाने के बाद मैं नाश्ता बनाने लग गई थी, क्योंकि नाश्ता बनाने के बाद मुझे खाना भी बनाना पड़ता है, क्योंकि नौ नौ दस बजे के बीच सब कोई काम पे निकल जाते हैं। तो उस टाइम तो सुबह के टाइम जो है जल्दीबाजी में मुझे सारे काम करना पड़ता है। और उसके बाद अभी जैसे खाना वाना सब बन गया था तो हम लोग भी नाश्ता कर कर लिए थे। उसके बाद जो है अच्छे से गैस की सफाई कर ली। उसके बाद मैं किचन का भी घर घर का जो है अच्छे से पोंछ लूँगी। और पोंछने के बाद अब जैसे कि कुछ बनेगा नहीं तो पूरे दिन घर जो है साफ रहेगा। तो इस तरह करके मैं पोंछ लेती हूँ पूरे घर को। और बाकी घर में तो झाड़ू लग जाता है सुबह ही, और जहाँ पोंछना होता है वो मैं बाद में पोंछ देती हूँ। तो इसके बाद <laughs> सीधा मैं मैं जो है घर पोंछ ली थी। इसके बाद जितना भी बर्तन हुआ था सुबह से, जितना भी बर्तन हुए थे यहीं रखा हुआ है, वो मैं अभी धो लूँगी। उसके बाद मैं नहाने सीधा चली जाऊँगी, क्योंकि नहाना भी है और कपड़ा भी धोना है। तो इसी तरह करते रहूँगी तो <laughs> सारे काम जो है टाइम पे हो जाएगा।
तो फ्रेंड अभी है दोपहर का टाइम, करीब एक बज रहा है और हम लोग जो है अभी बहुत अच्छा धूप निकला है छत पर। तो फिर हम लोग नहा कर, सिद्धार्थ तो पहले ही नहा लिया है और मैं अभी नहा कर छत पर आ गई हूँ, क्योंकि बहुत अच्छा धूप है। तो अभी एक आध घंटा <laughs> छत पर ही रहूँगी। और अभी जो बहुत अच्छा दो दिन से धूप आ रहा है, तो दो तीन दिन से ही धूप निकल रहा है यहाँ पर, तो बहुत ठंडी हवा चल रहा था। और आज क्या है ना, आज धूप चल रहा है लेकिन हवा जो है थोड़ा कम है। तो फिर गेहूं भी धोकर मम्मी जी ने घाटे हैं सुखाने के लिए।
तो ये गेहूं जो है ये सुबह के टाइम में मम्मी जी ने धोकर अच्छे से इसको सुखाने के लिए जो है घाट दिए हैं ताकि सूख जाए। लेकिन ये एक दिन में नहीं सूखेगा अच्छे से, इसको दो तीन दिन सुखाना पड़ेगा धूप में, तब जाकर ये अच्छे से सूखेगा और आटा भी जो है अच्छे से बनेगा। तो ये गेहूं जो देख रहे हैं ये तो हम लोग ख़रीदे नहीं है, हम सबको मिलता है, चार जन का मिलता है। तो ये बीस के जी है और इसमें जो इतना सारे गेहूं में पूरे महीना जो है हम लोग का आटा हो जाता है और हम लोग को जो है गेहूं आटा नहीं खरीदना पड़ता है। तो फिर इसी जो गेहूं मिलता है उसी को अच्छे से धोकर साफ कर कर जो है आटा बन जाता है। और अभी मैं भी <laughs> नहाने के बाद बहुत देर तक छत पर ही थी क्योंकि आज <laughs> अच्छा लग रहा था। उसके बाद जो सिद्धार्थ है ये भी नहाने के बाद छत पर ही था मम्मी के पास और अभी <laughs> इसका जो है मैं नाखून काट देती हूँ क्योंकि इसका नाखून बहुत जल्दी जल्दी बड़ा हो जाता है और बहुत जो है धार भी इसका नाखून में होता है। तो अपने आप को कहीं भी नाखून से जो नाखून में इसका बहुत ज़्यादा धार है तो नाखून से नाखून मार लेता है और फिर रोने लगता है और हम लोग को भी नाखून से <laughs> जो है नाखून ही कर देता है। तो बहुत इसका नाखून पता नहीं मैं बहुत जल्दी जल्दी काट देती हूँ, लेकिन फिर इसका नाखून भी जो है बहुत जल्दी लंबा हो जाता है। और देख <laughs> सकते हैं मज़ा ले रहा है और यहाँ पर मैं बैठा दिए थे। तो अभी जो हो गया, अभी शाम के टाइम हो गया, करीब पाँच बज रहा होगा और और मैं अभी छत पर आ गई हूँ कपड़ा उठाने के लिए क्योंकि कपड़ा अच्छे से जो है सूख गया था। तो अभी मैं ले जाऊँगी, नहीं तो फिर नहीं कभी तो भुला जाते हैं या तो नहीं ले जाते हैं, कपड़ा छत पर ही रहता है। तो रात में जो है और रात तो नहीं होने देती हूँ, अगर भुला जाती हूँ तो फिर क्या होता है ना, कपड़े और गीला लगता है और ठंडा हो जाता है। तो कपड़ा लाने के बाद मैं यहाँ पर फोल्ड कर रही हूँ। तो इस बास्केट पे जो है सिद्धार्थ का मैं कपड़ा रखती हूँ क्योंकि सिद्धार्थ का कपड़ा भी काफ़ी छोटा छोटा रहता है और यहाँ वहाँ रखने से फिर टाइम से मिलता भी नहीं है। तो इसीलिए एक उसके लिए <laughs> बास्केट करती हूँ ताकि इसी में रखे। और सिद्धार्थ का कपड़ा जो है यहाँ पर तो रहता ही है और ऊपर वाला किचन वाला जो रूम है जहाँ खाना बनाते हैं वहाँ पर भी रहता है क्योंकि सिद्धार्थ भी वहाँ ज़्यादा रहता है तो उसका पता नहीं कभी भी कपड़ा गंदा हो जाता है और गीला हो जाता है तो फिर चेंज करना पड़ता है। तो अभी तो सिद्धार्थ का कपड़ा मैं इसी में रख देती हूँ अच्छे से और अच्छे से रखने से क्या होगा, जब मैं मुझे ज़रूरत होगा तो आसानी से मिल जाएगा। तो सारे कपड़ा जो है मैं इस तरह करके एक एक करके फोल्ड कर लूँगी और और इसके कपड़ा जो है मैं रख देती हूँ। और अभी जो हमारे बड़े का कपड़ा है वो मैं अच्छे से फोल्ड कर कर वो मैं अलग जगह पर अलमारी है इधर, वहाँ अलमारी में जो है रखते हैं। और अभी जो है सिद्धार्थ नीचे गया है, बाहर जाता है शाम के टाइम पे, रोज़ थोड़ा सा मम्मी जी लेकर जाती है ताकि वो पता नहीं आदत हो गया है। और हमारे घर के सामने जो है जिन जिन का घर वो लोग भी सिद्धार्थ को गदी लेते हैं और बहुत अच्छा से ये पहचानने भी लगे हैं।
और जैसे कि थोड़ा सा जाते हैं नीचे तो उसका आदत बना रहेगा बाहर जाने का, नहीं तो फिर अचानक से घर में रखेंगे और अचानक से कहीं जाएगा तो फिर बाहर जाते ही रोएगा। तो इसीलिए और इस टाइम पे शाम के टाइम थोड़ा <laughs> अच्छा लगता है बाहर में, बाहर ले जाने में। तो दूर तो कहीं नहीं ले जाते हैं, घर से नीचे थोड़ा यहीं पर रहते हैं। तो और <laughs> इसी तरह बनाए, आदत बना रहेगा तो फिर कहीं जाएँगे तो उतना दिक्कत नहीं होगा। और इधर मेरा बातें करते करते जो है सारे कपड़े फोल्ड हो गया और जो है सारे कपड़े मैं रख देती हूँ अच्छे से। उसके बाद मैं घर में झाड़ू लगा लूँगी। नीचे जहाँ पर मेरा बेडरूम है वहाँ पर झाड़ू लगाने के बाद आ जाती हूँ सीधा किचन पे। और <laughs> अभी रात का खाना बना रही हूँ तो रात के खाने में आज बने, आज तो यही रोज़ ही इस तरह बनता है रोटी और सब्ज़ी। और हमारे घर में ज़्यादातर यही रात को रोटी और सब्ज़ी बनता है तो <laughs> गोभी और आलू, मटर, टमाटो मिक्स कर कर सब्ज़ी बनाती, बना रही हूँ और रोटी बनाऊँगी बाद में। तो ये मैं आलू छीलने से तो नहीं छील रही, चाकू चाकू से छील रही हूँ ताकि ये जो आलू मार्केट से मैं लाई है, ये एकदम नया आलू है और इसका छिलका जो है एकदम पतला होता है, एकदम ना के बराबर। तो ये जो चाकू से इस तरह छीलने से अच्छे से छिलके जो है आसानी से छील जाता है। और फिर छीलने से भी तो है, छीलने छीलने से भी छीलते हैं, लेकिन छीलने से ये वाला आलू का जो है आलू ये निकल जाता है और चाकू से जो है अच्छे से निकल जाता है इसका पतला जो छिलका होता है। और अभी <laughs> ये मटर भी इस तरह करके मैं छील लेती हूँ और जितना मटर था उतना सारा मटर नहीं डाली थी, थोड़ा सा डाली थी। तो फिर इधर मैं कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी थी गैस पे, तो कढ़ाई गरम हो गया है और इसमें मैं तेल भी डाली हूँ और अभी थोड़ा सा पाँच फोड़न डाल रही हूँ। और तेल गरम हो गया था तो फिर प्याज भी काट कर जो रखी थी वो मैं डाल दी हूँ। तो ये <laughs> देखिए मेरा सब्ज़ी बन रहा है और इस टाइम पे सब जैसे घर पर रहते हैं तो <laughs> बहुत सारे बात होता है और यहीं पर रहते हैं सब। तो मम्मी जी सिद्धार्थ और ये भी आ गए थे ऑफ़िस से तो ये भी यहीं पर थे और बातें हो रहे थे और फ़ोन पे शायद दीदी बात कर रही थी तो गोलू <laughs> वीडियो कॉलिंग अभी किए थे और देख रहे थे, पूछ रहे थे। इसी तरह रोज़ होता है कि क्या सब्ज़ी बन रहा है नानी घर में और मामी क्या सब्ज़ी बना रही है। तो देखे वीडियो कॉल में फिर भी वो हंसने लगे कि रोज़ रोज़ आप लोग क्या गोभी का ही सब्ज़ी खाते हो, तो रोज़ तो नहीं बनता है। एक दो तीन दिन छोड़ के जैसे कि गोभी बन ही जाता है। अभी अब सबको पता ही है ठंडे के टाइम पे गोभी ही ज़्यादा मिलता है और गभी का भी सीज़न है तो <laughs> एक दो दिन छोड़ के तो गभी बन ही जाता है। और जो सब्ज़ी सीज़न में मिलता है वही सब्ज़ी ज़्यादातर लाया जाता है घर पर। और जो है इसी तरह फ़ोन पे मज़ाक बातें लगा रहता है हम लोग <laughs> हम लोग के साथ और पूछते ही हैं घर में क्या बन रहा है, क्या नहीं, क्या हो रहा है, पूरा दिन यही सब बोला जाता है। और अभी फ़ोन में तो ज़्यादा वीडियो कॉलिंग बात इसीलिए होता है क्योंकि अभी सिद्धार्थ भी जैसे फ़ोन में देख लेता है तो बहुत अपने <laughs> आवाज़ आवाज़ देने लगता है और बातें करने खोजता है। तो फिर <laughs> उसी के साथ और सबके साथ बात करते करते टाइम जो है चला जाता है और इसी तरह करके मेरा रात का खाना जो है बन जाता है। तो इधर मैं रोटी बेल भी रही हूँ, सेक भी रही हूँ तो इस तरह करके मेरा रोटी भी बन जाएगा। और तो पहले मेरा रोटी बन जाने से एक आसानी हो जाता है, अगर कोई खाने खोजता, खोजते हैं जल्दी तो फिर दे देती हूँ, जैसे रोटी बनता जाएगा तो गर्मा गर्म रोटी और सब्ज़ी दे दूँगी। तो आज का वीडियो मेरा यहीं तक का था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पे जो नया है तो प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।